तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के जो होम स्क्रीन होता है उसकी आपको कुछ टिप्स बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं आपको होम स्क्रीन के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ। ये आपको कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज़ करना है, या बोल सकते हैं कैसे आप अपने होम स्क्रीन को कस्टमाइज कर पाएंगे, तो आज आपको आगे मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ होम स्क्रीन के टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो सबसे पहले होम स्क्रीन का टिप्स बताने वाला हूँ यहाँ पर यह है दोस्तों, यहाँ पर अगर आपको किसी ऐप को या किसी किसी इसको जो भी आपने होम स्क्रीन पे ऐप को डाल रखा है शॉर्टकट को, अगर आपको किसी को मूव करना है तो आपको सिंगल यूँ करके मूव करते होंगे। अगर आपको किसी पेज पर लेके जाना है तो आप ऐसे यूँ सिंगल क्लिक करना होगा और आपको ऐसे मूव करके ले जाते होंगे। बट अगर आपको बहुत सारे आपको इकट्ठे करने हैं मूव, तो आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ थोड़ी देर क्लिक करके रखना है। यहाँ पर ऐसा विंडो खुलेगा, आपको यहाँ पर सिलेक्ट पे क्लिक करना है। सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपको जितनी भी ऐप्स को जो भी आपके शॉर्टकट्स हैं या बोलते सकते हैं जो होम स्क्रीन पे उसको मूव करना हो या सबका एक फोल्डर भी बनाना हो तो आपको सबको सिलेक्ट कर लेना है जिन जिन को करना है। और उसके बाद यहाँ पर अगर आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे तो आप कहीं भी ले जाना चाहो तो कहीं भी मूव करना चाहो तो आप यहाँ पर ईजिली मूव कर पाएंगे। अगर आपको किसी का इन सबका फोल्डर बनाओ तो आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना है, वापस सबको सिलेक्ट कर लेना है जितनी भी ऐप्स हैं। और ऊपर आप देखेंगे यहाँ पर जितनी भी आपने ऐप सेलेक्ट करी है सबको आप चाहें तो अनइंस्टॉल करना चाहें तो अनइंस्टॉल कर सकते हैं, रिमूव करना चाहें ताकि होम स्क्रीन पे ये ऐप नहीं दिखें तो आप रिमूव कर सकते हैं। और अगर आपको फोल्डर क्रिएट करना है तो यहाँ पर क्रिएट फोल्डर पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर पूरा फोल्डर क्रिएट हो गया और आप देखेंगे सारी ऐप एक ही के अंदर आ गई है। तो आप इसको ऐसे मूव कर सकते हैं। अगर वापस आपको सिलेक्ट करना हो वापस सेलेक्ट करिए, इसको यूँ करिए और सबको बाहर लेके आना हो तो आपको सबको वापस क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे और यहाँ पर आप छोड़ देंगे तो वापस आपकी सारी ऐप बाहर आ चुकी हैं। तो सबसे पहला जो टिप था यही था। और अगर आपको इन सबको रिमूव करना हो तो वापस आपको सिलेक्ट करना होगा, मतलब यहाँ से रिमूव करना हो तो आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से सबको ऐसे क्लिक कर लेना है और आपको रिमूव करना है तो ये रिमूव का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे ही मैं यहाँ से रिमूव करूँगा तो होम स्क्रीन से सारी ऐप वहाँ से हट जाएगी, पर अनइंस्टॉल नहीं होगी। अगर आपको अनइंस्टॉल करना हो तो आपको वापस क्लिक करना होगा। अगर आपको अनइंस्टॉल करना हो तो वापस यहाँ पर क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है, सबको सिलेक्ट कर लेना और यहाँ पर अनइंस्टॉल वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपसे ये नीचे पूछेगा अनइंस्टॉल करने के लिए, आपको दिख रहा होगा आपसे पूछेगा अनइंस्टॉल करने के लिए, आपको नहीं करना तो कैंसिल पे क्लिक करेंगे तो कैंसिल जितनी भी आपने ऐप सेलेक्ट करी होगी सबके लिए पूछेगा। आपको किसी को भी अगर नहीं करना है तो नहीं कर दीजिए, ओके कर देंगे तो वो अनइंस्टॉल हो जाएगा। सबसे पहला टिप तो यही हो गया। उसके बाद दूसरा टिप ये है कि अगर आपने यहाँ पर इतने सारे ऐप्स हैं, मान लो आपके पास ऐप स्क्रीन पे आपके पास बहुत सारी ऐप्स हैं, अगर आपको इन ऐप्स को होम स्क्रीन पे ले जाना हो तो एक एक करके आपको ले जाना पड़ेगा। कैसे, जैसे यूँ क्लिक करेंगे, यूँ करेंगे, अगर आपको एक को लेके जाना है तो आपको यहाँ क्लिक करना होगा, फिर एड टू होम करेंगे तब जाके ये एड टू होम होगा। बट आपको बहुत सारी यहाँ पर करना है तो आपको सिंपल यहाँ सेलेक्ट करना है, वापस सेलेक्ट कर लेना है जैसे वहाँ पर करा था, यहाँ सेलेक्ट कर लेना है सबको। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अनइंस्टॉल कर सकते हैं और क्रिएट फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको सबको लेके जाना है तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर क्लिक कर लेना है एक एक ऐप को, यहाँ सेलेक्ट पर क्लिक करना है, जितनी भी ऐप को आपको सेलेक्ट करना है, जितने को लेके जाना है सबको यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ से ड्रैग करके इसको नीचे तक लेके जाना है और यहाँ पर आप छोड़ देंगे तो सारी ऐप आपकी होम स्क्रीन पे आ जाएंगी विदाउट इन सेकेंड। नहीं तो पहले क्या होता था, अगर आपको एक एक ऐप को लेके जाना है तो आपको यहाँ क्लिक करना होगा, फिर ऐड टू उस पर करेंगे, एक एक ऐप को लेके जाना है तो आपको यहाँ क्लिक करना होगा, ऐड टू होम करेंगे तब जाके वो होम पे आएगी। बट आपको इकट्ठे करना हो तो आपको सिलेक्ट करके उसको नीचे ड्रैग करेंगे तो वहाँ पर आ जाएंगे। सेम एट एज it यहाँ पर भी आप फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद जितनी भी ऐप आपने सेलेक्ट कर ली यहाँ पर आप फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं और अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर आपका वो उसका ऑप्शन नहीं है रिमूव का, क्योंकि ये आपकी ऐप्स के ड्रॉर में है, आप होम स्क्रीन पर नहीं है। तो सबसे पहला तो टिप हो गया यही, मतलब सॉरी सेकंड टिप तो हो गया यही कि आप ऐप को होम स्क्रीन पे इजीली ला सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। और वापस इनको हटाना हो तो आप इजीली हटा सकते हैं, जो कि मैंने पहले ही बता दिया। उसके बाद जो तीसरा टिप बताने वाला हूँ, होता क्या है, जितनी भी ऐप्स आपने यहाँ पर डाल ली, बट कभी कभार गलती से क्या होता है, हमने यूँ गलती से क्लिक कर ली और यूँ हिल गई है। हम नहीं चाहते कि हमने जो चीज़ को सेट कर दिया वो बार बार इधर से उधर हो। तो आपको करना क्या होगा, मैं वापस इसको यहीं ले आता हूँ। तो आपको वापस करना क्या होगा, आपको जाना है यहाँ से इस तरीके यहाँ पर नीचे करेंगे, यहाँ नीचे करने के बाद आपको ये सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, सेटिंग पे जाना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉक होम स्क्रीन लेआउट, आपको दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। अब होगा क्या, तो उस ऑप्शन को ऑन करने के बाद दोस्तों अब होगा क्या, अगर मैं यहाँ से इस ऐप को हिलाने चाहूँगा, यहाँ से हिलाने की कोशिश करूँगा तो आप देखेंगे नीचे एरर आ रहा है, home screen is locked, you can unlock in for setting. मतलब कि जब तक आप अनलॉक नहीं करेंगे जब तक कुछ नहीं कर सकते। अगर आप यहाँ पर क्लिक करके देखेंगे तो यहाँ पर सिलेक्ट का जो ऑप्शन है वो हाईलाइट ही नहीं हो रहा, आपको दिख रहा होगा। यहाँ सेलेक्ट का ऑप्शन आप हाईलाइट ही नहीं हो रहा, ना आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ना वहाँ पर आप रिमूव कर सकते हैं, ना अनइंस्टॉल कर सकते हैं, ना कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये सब लॉक हो गया है। अगर आप यहाँ पर उसको कोई सी भी ऐप में जाएंगे तो भी आप उसको अनलॉक या कुछ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी बहुत ही काम की सेटिंग है। अगर हम चाहते हैं कि जितना भी हमने सब चीज़ें सेट कर दिए हैं वो इधर से उधर नहीं हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और वापस से अगर उसको हटाना हो तो वापस आपको टू फिंगर से उसको यहाँ से स्वैप करना होगा, यहाँ सेटिंग पे जाना होगा और लॉक स्क्रीन को आप यहाँ से लेआउट को हटा देंगे तो वो हट जाएगा। एक चीज़ और यहाँ पर और कर सकते हैं, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल रहा है add new app to home screen, मतलब कि जितनी भी ऐप अगर आप डाउनलोड करेंगे कोई भी नई ऐप तो वो ऑटोमेटिक ही उसका एक शॉर्टकट क्रिएट हो जाए, वो भी आपको होम स्क्रीन पर दिख जाए। अगर आप चाहते हैं कि जितनी भी आप ऐप डाउनलोड करते हैं नई वो आपको दिखनी चाहिए होम स्क्रीन पर, तो आप उस पर क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक आपकी ऐप्स का शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा। काम का फीचर है। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरे पास कोई नोटिफिकेशन पेंडिंग है मेरे पास कोई नोटिफिकेशन पेंडिंग है तो वहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट हो रहा है और वहाँ पर नंबर विजिबल हो रहे होंगे। आपको थोड़ा देखेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर आपको दिख रहा होगा नंबर विजिबल हो रहे हैं कि कितनी मेरी नोटिफिकेशन पेंडिंग है। 42 मेरी नोटिफिकेशन पेंडिंग है। अगर आप नहीं चाहते कि कोई भी नोटिफिकेशन का आपको वहाँ पर दिखे कि कितनी नोटिफिकेशन पेंडिंग है, कितनी ऐप्स में, यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा, फ़ोटोज़ में भी है, यहाँ पर मेरे पास अगर मेल पे जाएंगे तो मेल पे भी, अगर आप नहीं चाहते ये सब दिखे आपको तो वापस आपको यहाँ क्लिक करना है या सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा ऐड आइकन बैज, आपको इसको यहाँ से ऑफ कर देना है। यहाँ से ऑफ करते ही आप देखेंगे सब हट गया। ये जीमेल पे भी हट गया मेरा, ये फ़ोटोज़ पे भी था और यूट्यूब पे भी जो नोटिफिकेशन थे सब बंद हो गए। तो आप नहीं चाहते कि आपको कोई भी नोटिफिकेशन की पेंडिंग दिखे तो आप उसको हटा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि दिखना चाहिए बट वहाँ पर नंबर विजिबल नहीं हो तो वो भी कर सकते हैं। वापस सेटिंग पे जाना होगा, उसको ऑन कर लेना है, इसमें जाना है, यहाँ पर आपको डॉट पे क्लिक कर लेना है। तो अब क्या होगा, अब आपको नोटिफिकेशन तो दिखेगी, आपको दिख रहा होगा जैसे जीमेल की मेरी नोटिफिकेशन पेंडिंग थी, वहाँ पर आपको सिंगल सा डॉट दिख रहा होगा रेड कलर में। ऐसे ही अगर मैं यहाँ यूट्यूब पे भी जाऊँगा तो वहाँ भी आप देखेंगे आपको एक सिंगल सा डॉट दिख रहा होगा। वहाँ पर आपको काउंटिंग नहीं दिखाएगा, बस दिखाएगा कि आपकी कुछ ना कुछ वहाँ पर नोटिफिकेशन पेंडिंग है। तो दोस्तों ये जो टिप्स थी बहुत ही शानदार हैं, जिसको आप यूज़ करके अपने होम स्क्रीन को अच्छे से कस्टमाइज़ कर सकते हैं और उसका यूज़ अच्छे से कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आ रही होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं, जहाँ पर मैं बहुत जल्दी आपको रिप्लाई दूंगा। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर आप अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें, ताकि मेरे वीडियो की या बोल सकते हैं मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट की आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें।